Hello friends, welcome to our channel. Patna की पावन धरती से आप सभी को प्रणाम। आ जाइए भैया जल्दी से, सभी कोई क्या हाल चाल है, ठीक है ना सभी का? आ जाइए। अब ग्रुप डी के बाद अब हम लोग ALP टेक्नीशियन में तहलका मचाने वाले हैं, तो जल्दी से आ जाइए, लाइव आ जाइए जल्दी से। और अभी हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं कि Science का आपका पूरा जिम्मेवारी जो है आपका हमारे ऊपर है, तो एकदम तैयार रहिए, कॉपी कलम लेके अब बैठ जाइएगा एकदम। हम लोग एक सीरीज जो है जैसे डे वन डे टू यूट्यूब पे बिल्कुल भी ये आपका फ्री क्लासेस है, जो आपका ये क्लास है भैया यूट्यूब पे बिल्कुल भी आपका फ्री क्लासेस है। कहाँ चलेगा, एकदम तैयार रहिएगा, साढ़े छः से लेके आपका पौने सात बजे तक हम आपके पास हाजिर हो जाएंगे, ठीक है। और हम लोग देखेंगे। और अब आपको क्या करना है ना, अपना कंसेप्ट को डेवलप करना है। पढ़ाई आप बहुत कर चुके हैं और आप अभी हम जो आपको क्वेश्चन करवाएंगे आप वो क्वेश्चन ऑलरेडी पहले से जानते होंगे, ऐसा होगा। लेकिन क्वेश्चन कैसे पूछा जा रहा है एग्जाम में, क्वेश्चन कहां से आपको अटकाया जा रहा है, आप जानते हुए भी गलती कर देते हैं, उस चीज को हम लोग यहाँ पे आपको डिस्कशन कराएंगे और आपको दिखाएंगे। कंसेप्ट को अब आपको बिल्ड करना है, सबसे बड़ा बात यहाँ पे ये है। Science का आपका पूरा जिम्मेवारी जो है आपका हमारे ऊपर है, तो ये आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों से मिला के चलेंगे। आज हम लोग जो भौतिकी का है फिजिक्स, और ये आपका सबसे अच्छा बढ़िया क्या है कि ये आपका इंग्लिश हिंदी दोनों में है। ध्यान दीजिए, हम लोग जो करेंगे अब जो भी इंग्लिश हिंदी जो हमारा ऐप है, ऐप पे भी क्लास आपका इंग्लिश और हिंदी बाइलिंगुअल चलेगा, क्योंकि बहुत सारे हमारे भाई लोग हैं जो लोग बाहर से थे, साउथ के हैं, उन लोग का डिमांड है कि सर इंग्लिश में भी करवाइए, तो इंग्लिश हिंदी में हम लोग का डेली चलेगा। और ये आपका day one day two day three day four करके ऐसे आपका सीरीज चलेगा। मंडे से फ्राइडे आपका चलेगा। आज आपका ये क्लास देख लीजिए, उसके बाद आपका मंगलवार से फिर कंटिन्यू आपका ये क्लासेस चलेगा। आप अगर बढ़िया से भैया अपना प्यार और रिस्पॉन्स दिखाते हैं, आपका जिम्मेवारी है। ग्रुप डी में रिजल्ट नहीं आया है कोई बात नहीं है, अब आप ALP में लग जाइए, ठीक है। आइए, ये है आपके सामने डेली यूट्यूब का क्लासेस शेड्यूल है। एक सब्जेक्ट नहीं, पटना के पूरा बेस्ट टीम के द्वारा हम लोग आ चुके हैं। मैथ्स आपका टाइमिंग देख लीजिए, गोस्वामी सर के द्वारा साढ़े आठ बजे रात पे आपका उमंग स्टडी का चैनल पे चलेगा। रीजनिंग आपका दस बजे सुबह में डेली आपका रीजनिंग के दो टीचर है, एक सनोज सर और दूसरा जो है रितेश सर है। ये फ्री वाला हम यूट्यूब का फ्री क्लासेस है। Science आपका साढ़े छह बजे हम लेंगे आपका science. Current affair static GK exam के जैसे नोटिफिकेशन के बाद आपको तैयार करवा दिया जाएगा।
एएलपी का हम लोग का ये फाउंडेशन बैच आया है। ऐसे बच्चा जिसको लगता है कि हमको एएलपी का पूरा एक ही सब्जेक्ट में maths, reasoning, general science, current affair, static GK का क्लासेस करना है तो आप लोग कर सकते हैं। कल तक शायद या फिर अभी रजिस्ट्रेशन चल रहा है, इसका क्लासेस आपका सोमवार से या फिर मंगलवार से कंटिन्यू बेसिस पे इसका क्लासेस आपका चलेगा, जो कि ऐप पे है, एमजी उमंग स्टडी ऐप पे आपका इसका चलेगा। अगर हमारे भाई को किसी को जरूरत है कि नहीं हमको बस Science से पढ़ना है और कुछ भी नहीं पढ़ना है, तो केवल आपका सामान्य विज्ञान एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर आधारित पे आपका ये बैच है, देख लीजिए, जिसमें आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपका बायोलॉजी है। एमजी उमंग स्टडी ऐप को आप डाउनलोड कीजिए। पूरा आपका तीनों लगभग हमें जो है ये करवाने में आपका कम से कम जो समय लगेगा चार से पांच मंथ आपका जो है हम Science के पीछे basic to advance level, high level ये हम ये जो करवाएंगे आपका एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर पे आपका आधारित है। ये सब आपको कहाँ पे मिल जाएगा तो आपको देखिए आपका तैयारी बढ़िया है तो आप बस कुछ नहीं यूट्यूब पे हमारे साथ प्रैक्टिस कीजिए फ्री क्लासेस में। और अगर आपको तैयारी करना है एमजी उमंग स्टडी ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए, वहां पे जाइए, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हम लिंक भी दे देंगे, वहां से आप लोग MG Umang study play store पे जाके आप कर सकते हैं। आ जाइए, हम लोग जो है आ जाते हैं क्वेश्चन पे, जरा सा आते हैं। क्या पूछना है? Science का बैच के बारे में पूछ रहे हैं। केवल आपको Science का अगर बैच लेना है, पहले आप क्वेश्चन पे आइए, उसके बाद हम आपको और आगे डिस्कशन कराएंगे। पहला क्वेश्चन आंसर देते जाइए, आप लोग आंसर देते जाइए। आ जाइए, देखिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने। क्वेश्चन को समझिएगा, ई ना कि खाली जो है रट लेनी, दिमाग में भर लेनी है, और बाद जो एग्जाम में गई नहीं तो भुला गई नहीं, वो वाला हाल नहीं करना है, ठीक है। तो आप आ जाइए। अब पूरा जो है, अब एक एक बिहार के कोना कोना में आपका, पूरे इंडिया के कोने कोने में हम लोग का यहाँ से आवाज जाएगा, ठीक है। चलिए आइए, पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने। क्वेश्चन को समझिए कि क्या बोला गया है। क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं कि क्या बोला गया है। गतिज ऊर्जा के बारे में आपको कौन सा गलत है। क्वेश्चन अब आपका ऐसे ही आ रहा है, जानता तो सब है गतिज ऊर्जा के बारे में, अरे आप भी जानते हैं, और जो बैठ के नंबर ला रहा है, जो गलत करके आ रहा है वो भी जानता है गतिज ऊर्जा, लेकिन आपको गलत बताना है। क्वेश्चन को देखिए, ठीक है। और अब जितना भी हम लोग का है एनसीईआरटी से क्वेश्चन और आपका प्रीवियस ईयर जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, Railway का latest pattern previous year question, उसी के आधार पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। इसको हम लोग जैसे देखते हैं, गतिज ऊर्जा के बारे में बताना है कि कौन सा गलत है। आइए, स्थिर अवस्था के दौरान वस्तु में निहित ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहा जाता है। इसको हम लोग समझेंगे। पहले आइए, एक वस्तु गति के आधार पर इसके द्वारा प्राप्त ऊर्जा को गतिज ऊर्जा के रूप में जाना जाता है। तो ये तो भैया स्टेटमेंट सही है। मान लीजिए भैया कोई भी चीज में गति अगर आ जाए, कोई अगर स्थिति में है, हमें यही जो है, हम दौड़ने लगे भैया, यहाँ से वहां जाने लगे, तो उसमें क्या हो जाएगा, गतिज ऊर्जा उत्पन्न हो जाएगा। तो ई वाला तो सही है, स्टेटमेंट सही है, आपको बताना है गलत और मार के आ जाइएगा उल्टा, इसी को आपको ध्यान देना है। उसके बाद आइए क्या दिया है, इसकी गणना जो है काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ एम बी स्क्वायर होता है, इस सभी कोई जानते हैं काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ एम बी स्क्वायर होता है। गतिमान वस्तुओं में गतिज ऊर्जा होती है, बिल्कुल भी सही है। अगर कोई चीज गति में है, आप ही अगर गति में एकदम यहां से वहां दौड़ रहे हैं, गति में है, तो आप में गतिज ऊर्जा ऑटोमेटिक आपका उत्पन्न हो जाएगा, उसमें आइए ना जाएगा गतिज ऊर्जा, तो आपका क्या हो गया, तो इसमें आपका गतिज ऊर्जा रहेगा, ये भी सही है। लेकिन अब जो है स्थिर अवस्था के दौरान वस्तु में निहित ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहा जाता है। कहां से कहा जाता है? मान लीजिए कि अभी हम यहाँ खड़ा है, चुपचाप एकदम स्थिति में है, एकदम बैठल है, ठीक है, तो ये जो हमारा पोजीशन है स्थिति में है, हमारा में कोनो जो है गति नहीं लगा है कि हम जो है ये गतिज ऊर्जा हो जाएगा। और यहाँ बोलिए दिया गया है कि स्थिर अवस्था के दौरान वस्तु में जो निहित ऊर्जा हो रहा है उसमें आपका केवल स्थितिज ऊर्जा होगा, गतिज ऊर्जा नहीं होगा। तो आपको गलत बताना है, इस हिसाब से आपका आंसर क्या आ जाएगा, ई वाला आपका गलत दिया हुआ है, पहला वाला स्टेटमेंट गलत दिया है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर आएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर आएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और एमजी UmangStudy ऐप पे भी जो है मिल जाएगा। इस पीडीएफ को आप लोग जो है टेलीग्राम से ले सकते हैं। टेलीग्राम आपको MGManishGuru टेलीग्राम में आप देखिएगा, MGManishGuru टेलीग्राम में आपको मिल जाएगा और आपका उमंग स्टडी दोनों टेलीग्राम में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो आपका क्या होगा, गतिज ऊर्जा के बारे में कौन सा गलत है, स्थिर अवस्था में कोनो चीज है तो वो स्थितिज ऊर्जा में आएगा, गति नहीं मार देना है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इंग्लिश में भी ध्यान दे दीजिए भैया हमारे, जिसको भी इंग्लिश वाला चाहिए, इंग्लिश में जिसको भी चाहिए देख लीजिए। The energy possessed by the body during the rest is called kinetic energy, नहीं ये गलत दिया हुआ है, is called potential energy, is called क्या होगा, गतिज ऊर्जा नहीं होगा, स्थितिज ऊर्जा। हम क्वेश्चन आपको भले जो है अभी आपका जैसे एग्जाम जो है अभी नोटिस नहीं आया है, अभी हम आपका कम क्वेश्चन करवाएंगे, अधिक क्वेश्चन ये नहीं कि पूरा क्वेश्चन करवा दे, जान तो आप सबे रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन किस टाइप से, अब आपको क्वेश्चन का कंसेप्ट को दिमाग में भरना है, अब आपको क्वेश्चन का कंसेप्ट को दिमाग में भरना है, रटना नहीं है। जान तो सब बच्चा रहा है कि ये आंसर इसका ही होगा, लेकिन फिर भी गलत मार के चलाता है और बाद में कहता है कि सर हम तो 80 अटेम्प्ट कर लिए थे। अब 80 अटेम्प्ट करने से नहीं होगा, अब कंसेप्ट को अपने अंदर बिल्ड कीजिए, कंसेप्ट को अपने अंदर लाइए, रटना छोड़िए आप लोग, ठीक है। चलिए तो पहला क्लियर। दूसरा नंबर पे आइए, क्या दिया है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें स्थितिज ऊर्जा होगा। आइए अब आपको बताना है किसमें स्थितिज ऊर्जा होगा। कोई चीज एकदम स्थिर है, एक ही चीज को दिमाग में एकदम छाप लीजिए, कम पढ़िए, अभी का समय ऐसा है, कम पढ़िए, कंसेप्ट को अधिक समझिए, तब ही आगे जाके पार लगेगा। नहीं तो रटन और कहानी इन्ने उन्ने करते करते सब जो है ले जाइएगा भीतर। उस चीज को आप ध्यान दीजिए, पढ़ना आपको कम है और कंसेप्ट को आपको डेवलप पूरा करना है, तब है जो है आगे चल के काम चलेगा। स्थितिज ऊर्जा के बारे में बताना है, आप एकदम पढ़ लिए हैं स्थितिज ऊर्जा क्या होता है। तो एकदम अगर कहीं उसमें गति नहीं लगा है, पहला दिमाग में आपको यही रखना है कि कोई भी चीज स्थिर अवस्था में है, मतलब फिक्स है और एक ही जगह अपना जो है अपना चुपचाप है, उसमें कोनो गति फति नहीं लगा हुआ है, तो उसको आपको गतिज ऊर्जा जो है क्या करना है, गतिज ऊर्जा को उसको आपको नहीं मानना है। स्थिर अवस्था के लिए बांध का पानी, बांध का जो पनिया है देखिएगा, जो बांध का एकदम स्थिर है, ये जो पोर्शन पे है बांध का पानी ऐसे है, तो आपका ऐसा नहीं बोला है कि बांध का पानी लहर जो है गति में चल रहा है, ऐसा अगर आपका बोल देगा तब आपको क्या लगेगा भैया, तब आपको लगेगा अच्छा इसमें लहर में चल रहा है, मतलब एगो गति आ गया, लहरवा में तो गति ना रहेगा, तब आपको लगेगा उसमें आपको गतिज ऊर्जा होगा। लेकिन आपको यहाँ पे क्या बोला गया है कि बांध का पानी बस एकदम स्थिर है, बांध में पानी, बांध का पानी क्या एकदम स्थिर है, कोई लहर में चल रहा है, बह रहा है, कह देता बांध का पानी बह रहा है, तो बह रहा है माने गतिये से कोई बहेगा उसमें, तब जाके उसमें आपका हो जाएगा गतिज ऊर्जा। लेकिन आपको क्या है, बांध का पानी स्थितिज ऊर्जा को बताना है, आपका बस ऑप्शन नंबर ए जो है स्थिति का पोजीशन पे है तो स्थितिज ऊर्जा आएगा, Option number A dam water. देखिए दूसरा नंबर उड़ता हुआ वायुयान, इसको समझिए क्या बोला गया है इसको, आइए उड़ता हुआ वायुयान, ये आपका क्या हो रहा है, उड़ रहा है, बिना गति का उड़ लेगा तो वो स्थितिज ऊर्जा आपका नहीं होगा, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा नहीं होगा, उसमें तो गति होगा तभी ना उड़ पाएगा आपका। उसके बाद क्या बोला है, गिरता हुआ, गिरता हुआ वायुयान, अरे भैया ऊपर उड़े चाहे नीचे उड़े, नीचे गिरे, गतिया तो में लगबे करेगा, उसमें आपका मोशन तो अबे करेगा, तो ये भी स्थितिज ऊर्जा आपका नहीं है। उसके बाद दौड़ता हुआ धावक, हम आपको पहले ही बोले थे, अभी हम यहाँ हैं और दौड़ने लगे, हम दौड़ने लगे, जैसे दौड़े हैं आगे की तरफ बढ़े हैं, तो बिना गति का थोड़े आ जाएगा उसमें, तो ऑटोमेटिक गति ऊर्जा उसमें उत्पन्न हो जाएगा। गति जैसे आया कि गतिज ऊर्जा आपका उत्पन्न हो जाएगा। एक ही चीज को रिपीट हम इसलिए बार बार कर रहे हैं कि दिमाग में छाप लीजिए कंसेप्ट को पूरा अपना, तो आपका क्या हो जाएगा, दौड़ता हुआ धावक, ये आपका इसमें क्या है, गतिज ऊर्जा है, स्थितिज ऊर्जा नहीं है। ऑप्शन नंबर ए आएगा, बांध का पानी स्थिर अवस्था में है, एकदम एकदम फिक्स है, कोनो उसमें बांध का पानी बह नहीं रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, जो कि स्थितिज ऊर्जा आएगा। एक क्वेश्चन में हम समय इसलिए ले रहे हैं बार बार कि अब आपको रटना छोड़ना है, समझना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए जल्दी से। पीडीएफ आपको मिल जाएगा, पीडीएफ इसका कहां पे मिलेगा, तो टेलीग्राम को देख लीजिए, टेलीग्राम को देख लीजिए, टेलीग्राम पे आपका MG Manish Guru, MG मनीष गुरु, ठीक है, और आपका Umang study, MG Manish Guru और आपका उमंग स्टडी, दोनों पे आपका जो है टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। आइए जल्दी से अगला क्वेश्चन इसको देखिए, क्या बोला गया है, किसी वस्तु का मुक्त रूप से गिरावट के दौरान क्या होता है। तीन नंबर का, किसी वस्तु को मान लीजिए ये हमारे पास पेन है, पेन के साथ साथ एकदम आप पढ़ाई को फील कीजिए, Science को अपने अंदर डेवलप कीजिए और मजा लीजिए Science का। उसके बाद देखिए ना, अभी से आप हमारे साथ कीजिए, जो हम आपका बैच जो ऐप पे करवा रहे हैं लगातार आपका चार से पांच मंथ, क्योंकि हम वहां धीरे धीरे basic to high level NCERT और आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी उसमें हम प्रैक्टिस करवाएंगे, थ्योरी भी आपका प्रैक्टिस करवाएंगे, न्यूमेरिकल भी प्रैक्टिस करवाएंगे। तो उस बैच को आप लोग जो है ले सकते हैं जो आपका एमजी उमंग स्टडी ऐप पे चला। बहुत लोग का कमेंट आ रहा है कि सर हमको Science का ये चाहिए, बैच चाहिए, उसका हम डिस्कशन करेंगे। इसको देखिए, किसी वस्तु के मुक्त रूप से गिरावट के दौरान अगर जो है कोई चीज है, देखिए हमारे पास भैया ये पॉन्ड्स का डब्बा है अभी है, ठीक है, ये पॉन्ड्स का डब्बा है, एक ही चीज को Science को फील कीजिए, ये पॉन्ड्स का डब्बा है, इसको क्या कि ऊपर से जो है नीचे गिरा, ये जो आपका ऊपर से नीचे के तरफ गिर रहा है, इसमें क्या हो रहा है, गतिज ऊर्जा का मान बढ़ रहा है। दिमाग में एकदम छाप लीजिए, कोई भी चीज यहाँ पे जो है भैया ऑब्जेक्ट है, कोनो चीज है यहाँ पे, एगो कुछ चीज है हई वाला, ठीक है, ये जैसे जैसे ऊपर से नीचे के तरफ आएगा, नीचे के तरफ आएगा, क्या होगा, गतिज ऊर्जा का मान आपका क्या हो जाएगा, बढ़ेगा भैया। गतिज ऊर्जा का मान बढ़ रहा है, ऊपर से अगर नीचे कोई भी चीज को आप गिरा रहे हैं या फिर फेंक रहे हैं तो स्थितिज ऊर्जा का मान क्या हो जा रहा है भैया, स्थितिज ऊर्जा का मान उल्टा हो जाता है, घट रहा है अगर ऊपर से नीचे फेंक रहे हैं तो। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आपका गतिज ऊर्जा का जो है, गतिज ऊर्जा में वृद्धि होगा, स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि होती है। क्या आएगा जल्दी से कमेंट कीजिए सभी कोई आंसर, आंसर आप लोग कमेंट करते जाइए भैया। आ रहा है आंसर, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आ रहा है ए ए ए ए, एकदम एकदम। नरेंद्र, सब्सक्रिप्शन जो अगर आप ले रहे हैं तो टॉपिक वाइज हम आपका क्लासेस करवाएंगे और टॉपिक टॉपिक वाइज के साथ चैप्टर वाइज चलेगा, क्वेश्चन वाइज चलेगा, और यहाँ पे भी हम आपका करवाएंगे। बढ़िया अगर तैयारी है भैया, कहीं से बस आप पढ़ाई कीजिए और ALP में सिलेक्शन लीजिए। देखिए गतिज ऊर्जा का क्या होगा, गतिज ऊर्जा आपका वृद्धि होगा। जैसे हम लोग ऊपर से नीचे कोई भी चीज को नीचे अगर फेंक रहे हैं तो कोई भी चीज ऊपर से नीचे फेंकेंगे उसमें गतिज ऊर्जा का मान बढ़ जाएगा, लेकिन जो स्थितिज ऊर्जा का मान है वो कम जाएगा और धीरे धीरे यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा का मान क्या होगा, नीचे के तरफ जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अगले क्वेश्चन में स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि होती है, नहीं भैया, स्थितिज ऊर्जा में कमी हो जाती है। गतिज ऊर्जा में कमी आती है, नहीं भैया, गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, कोई परिवर्तन क्या है, गतिज ऊर्जा में कोई भी परिवर्तन नहीं, ऐसा थोड़े है गतिज ऊर्जा में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, परिवर्तन होता है। <coughs> ये भी आपका गलत दिया है। पानी लाइएगा तो थोड़ा सा।
पानी लाइएगा, पानी थोड़ा सा लाइए। आइए अगला क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। अरे यार बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर बैच कहाँ से लेना है। तीन क्वेश्चन करवा चुके हैं। Science का आपको अगर बैच लेना है, ये देख लीजिए, आपको क्लियर बता देते हैं। यहाँ पे जो हम लोग कर रहे हैं, और ये भैया आपका मात्र पूरे यूट्यूब पे या फिर कहीं पे आपको 249 में पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का और पूरा आपको वादा रहा, ये कर लीजिएगा, एक भी टॉपिक का कंसेप्ट आपका नहीं छूटेगा। इस बैच को आपका एनसीईआरटी पे पूरा आधारित है। हम आपको पहले ही बोल रहे हैं, हम इस बैच को करवाने में चार से पांच मंथ का समय लेंगे, ताकि आपका एकदम एक बार पढ़ लिए टेंशन समाप्त। पीडीएफ फ्री देंगे, नोट्स फ्री देंगे, क्वेश्चन फ्री देंगे। केवल 249 में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पूरे इंडिया में कोई भी आपको भैया इससे सस्ता नहीं पढ़ा देगा, कोई भी। और ग्रुप डी में मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। ALP में हम आपका खुद ही पिछला बार क्लियर है, पीटी क्लियर है, CBT-1 CBT-2 साइको, और उसके बाद जब पढ़ाने का मजा मिल गया, आप लोग से इतना प्यार मिला, तो फिर हम पढ़ाने में लग गए, ठीक है। और पूरे पटना बिहार का बेस्ट टीम के साथ हम लोग इस बार आए हैं, पूरा दावा ठोक के इस बार हम लोग कह रहे हैं, और हमें कहने में भी गर्व है। पहले हमारे में कुछ जो है एक दो टीम का कमी था, अब उसे पूरा कर लिए हैं और इतना बेस्ट टीम ला दिए हैं ये कहिए नहीं। इस बैच को आप 249 में आपको कैसे लेना है, तो पूरा आपका एनसीईआरटी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हर एक चीज है, इसको आप यहां से लीजिएगा। एमजी UmangStudy ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए भैया, ठीक है। और ज्यादा दिक्कत हो बस आप व्हाट्सएप कीजिएगा, देख लीजिए इस पे eight six double two nine zero, ठीक है, four two five zero, eight six double two nine zero four two five zero. Call नहीं कीजिएगा, बहुत कॉल आता है, ऑलरेडी परेशान रहते हैं। तो इस पर आप लोग मैसेज कीजिएगा, व्हाट्सएप कीजिएगा, तो आपका क्वेरी को सॉल्व कर लिया जाएगा, ठीक। अब आइए हम लोग पढ़ाई पे ध्यान दीजिए भैया। यहाँ भी हम आपको कह रहे हैं कोर्स लेना अगर आपको लगता है तैयारी अच्छा है तो कोई जरूरी नहीं है, बस हमारे साथ आप रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। चौथा नंबर, तीसरा कर चुके थे ना हम लोग, आइए इसको तो हम लोग कर चुके हैं। चौथा नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन से स्थितिज ऊर्जा के उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सा आपको बताना है कि स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। घर की छत पर रखी एक ईंट, उसके बाद एक घड़ी की स्प्रिंग जब घूमती है, उसके बाद जो है संपीड़न स्प्रिंग, जल आपूर्ति प्रणाली के तहत ऊंचे जलाशय में संग्रहित पानी। इसको समझिएगा आप लोग, इसको हम लोग समझेंगे। बगल में शादी उदी है क्या जी? अब ये शादी करना था इन लोग को। बगल में साउंड बॉक्स बज रहा है ना, नहीं आ रहा है ना? कोई दिक्कत साउंड से तो नहीं ना हो रहा है? इतना दिन तक बगल में शादी नहीं हो रहा था और आज ही क्लास स्टार्ट किया, आज ही शादी होने लगा। देखिए आइए दिखाते हैं आपको निम्नलिखित में से कौन सा स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। इसको हम लोग समझेंगे आपका स्थितिज ऊर्जा का। घर की छत पर, हम आपको पहले ही बोले थे स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण बोला है, मतलब उसमें गति नहीं रहना चाहिए। अब ये नहीं कि एक के जगह नच रहा और एक के जगह, गति के साथ साथ स्थान भी उसमें आपका भैया चेंज होना चाहिए, गति के साथ साथ स्थान भी चेंज होना चाहिए। और आप तो क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा गतिज ऊर्जा का उदाहरण हो जाएगा। लेकिन अगर आपका भैया गति हो रहा है, स्थान नहीं चेंज हो रहा है, स्थिति आपका जस का तस है, पोजीशन आपका जस का तस है, तो आपका क्या होगा, वो आपका स्थितिज ऊर्जा होगा। इसको समझिए क्या बोला गया है। घर की छत पर रखी एक ईंट, ई पकड़ लीजिए, ई समझिए, ई है एगो ईटा का पार्ट, ई है घर का छत है मान लीजिए, ई छतवा पे ऐसे करके रखल है, ई चुपचाप स्थिरे ना है एगो पोजीशन पे, ई एन्ने उन्ने थोड़े जा रहा है, कोनो गति नहीं है, इसमें कौन सा ऊर्जा है, ई ईटा का ही पार्ट मान लीजिए, इसमें कौन सा ऊर्जा है, तो ई आपका है भैया सीधा स्थितिज ऊर्जा है। कौन सा ऊर्जा है इसमें आपका, तो ई आपका है स्थितिज ऊर्जा है। पहला तो आपका स्थितिज ऊर्जा। दूसरा नंबर, एक घड़ी की स्प्रिंग जब घूमती है, घड़ी का जो स्प्रिंग है, घड़ी तो हमारे पास नहीं है वो दिखाते हैं आपको, घड़ी का स्प्रिंग अगर आपका घूमता है तो उसको समझिए, जो आपका घूम रहा है वो क्या हो रहा है बताइए। देखिए साउंड देख लीजिएगा, साउंड चेक कर लीजिए। जो आपका घड़ी जो घूम रहा है, घड़ी का स्प्रिंग वा वो एक के जगह ना घूम रहा है, जस का तस घूम के एने उन्ने थोड़े भाग जा रहा है, उसमें कितनों जो है अपना स्थिति को नहीं चेंज कर रहा है मेरे भाई। जब स्थिति को नहीं चेंज करेगा तो गतिज ऊर्जा नहीं हो सकता है। तो घड़ी का जो सुई घड़ी का स्प्रिंग जो घूम रहा है, फिर भी उसमें क्या है, घूमते हुए भी स्थिति आपका जो है चेंज नहीं कर रहा है, स्थिति में है आपका, तो ये क्या स्थितिज ऊर्जा का है, गतिज ऊर्जा नहीं मार दीजिएगा। इन्हीं के देख ले कि घड़ी का स्प्रिंग जब घूम रहा है तो मार दीजिएगा, वो नहीं। उसके बाद देखिए संपीड़ित स्प्रिंग, संपीड़ित स्प्रिंग भी क्या होगा, तो जस्ट का एक के पोजीशन पे थोड़े ही ऐसे हुआ भाग जाएगा, उसमें भी गति नहीं आ जाएगा, तो ये भी आपका स्थितिज ऊर्जा है। जल आपूर्ति प्रणाली के तहत ऊंचे जलाशय में संग्रहित पानी, पानी को क्या किया, एक के जगह संग्रहित कर लिया है। इन्हीं बोला पानी का लहर बह रहा है, ऐसा अगर रहता कि लहर बह रहा है तब आपको लगता अच्छा लहरवा आगे में लहर चल रहा है, तब कह दीजिए कि गति में है। उस संग्रहित एक जगह स्टोर कर दिया है पानी को, तो स्टोर करके चुपचाप अस्थिर है वो, वो क्या हो जाएगा, एक ही जगह है, स्थिति नहीं बदल रहा है, मतलब आपका स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा। चारों आपका सही है, चारों ऑप्शन आपका स्थितिज ऊर्जा के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर है। कंसेप्ट को समझिए, ऑप्शन नंबर डी आपका जो है बिल्कुल भी सही उत्तर है। ठीक है, इंग्लिश में भी क्वेश्चन भाई लोग जिन लोगों को भी दिक्कत था इंग्लिश में भी क्वेश्चन दे दिए हैं।
ठीक है, चलिए कंजूसी नहीं कीजिए, इतना आदमी देख रहा है बताइए, लाइक कर रहे हैं इतना कम आदमी। और आपको पूरा अभी से वादा दिलाते हैं कि जब हम भैया जब एएलपी का एग्जाम निकाल सकते हैं तो हंसते खेलते आपको निकलवा देंगे, हंसते खेलते निकलवा देंगे आपका। अब तो पटना का बेस्ट टीम लाए हैं, अब इससे बढ़िया आपको टीम क्या दे बताइए। पूरा आपका अभी से बस आपको रेगुलर प्रैक्टिस करते जाना है बस, क्योंकि एएलपी का तैयारी के लिए मिनिमम आपको पांच से छह मंथ चाहिए। रटना छोड़िए आप लोग, कहानी सुनना छोड़िए, कंसेप्ट को दिमाग में चपकाइए, कंसेप्ट को आपको दिमाग में चपकाना है। नेक्स्ट आइए अगला क्वेश्चन पे हम लोग। किसी बंदूक से बुलेट दागे जाने पर बुलेट की गतिज ऊर्जा डैश होती है। देखिए भैया कितना अच्छा क्वेश्चन है। अगर जो है हमारे पास एक बंदूक रहता तब न मजा आता। बंदूकवा से क्या किया है, बुलेट को दागा है। बंदूक पहले बना लेते हैं, बंदूक वो बनाने नहीं आता है, ऐसे ही रहता है ना। बंदूक है, ठीक है, ये बंदूक है और यहाँ पे भैया एगो बुलेट है, ठीक, और बुलेटवा से जो है इसको दागा गया है, ठीक है, बुलेटवा से दागा गया है। तो गतिज ऊर्जा डैश, किसी बंदूक से बुलेट दागे जाने पर बुलेट की गतिज ऊर्जा डैश होती है। बुलेट का जो गतिज ऊर्जा है, देखिए समझिए क्या बोला है। अगर आपको पता है कि ये जो है तीसरा नियम से लागू हो रहा है, आप अगर गोली चलाते हैं या फिर कोई भी गोली चलाता है तो पीछे का तरफ एक झटका लगता है, तो किसका, बंदूकवा का झटका लगता है, ठीक है। तो इसको किस बेसिस पे आप करिएगा, तो हम लोग जो जानते हैं द्रव्यमान, समझिए कंसेप्ट हम बार बार कर रहे हैं, कंसेप्ट समझिए, द्रव्यमान किसका अधिक है, हम लोग जानते हैं बंदूक का द्रव्यमान, द्रव्यमान जो है आपका, द्रव्यमान जो है आपका किसका अधिक है, तो आपका बंदूक का द्रव्यमान अधिक होता है, सबको पता है। और द्रव्यमान आपका बुलेट जो है आपका, जो गोली चला रहे हैं हम लोग बुलेट, उसका आपका कम होता है, ये तो क्लियर। लेकिन बुलेटवा जो चलाइएगा, बंदूकवा आपका इतने झटका देगा, लेकिन बुलेटवा आपका बहुत तेजी से निकलेगा। तो गतिज ऊर्जा किसका अधिक हो गया, जिसका जो है जिसमें गति बहुत तेज हो, गोली का तेज रफ्तार, बंदूक तो आपका हल्का झटका पीछे की तरफ आएगा, एक नॉर्मल झटका आएगा, नॉर्मल क्या आता है लेकिन हल्का झटका आता है। गोलियां तो एकदम एकदम रफ्तार से एकदम भागेगा आगे माहे, एकदम तेजी से जाएगा। तो वो जो तेजी से आगे माहे जा रहा है ना, आपको पता चल गया द्रव्यमान भले ही बंदूक का अधिक द्रव्यमान है, आपको भी पता है, सबको पता है। ये कंसेप्ट को पकड़िए, पूछ देगा किसका द्रव्यमान अधिक होगा, बंदूक का कि बुलेट होगा। भैया ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि बंदूक तो भाई बड़ा है, उसका द्रव्यमान अधिक होगा, बुलेट छोटका सा होता है, छुट्टू सा होता है। लेकिन अगर कह दिया जाए गति किसका अधिक होगा, तो जिसमें गतिज ऊर्जा अधिक होगा उकरे गति अधिक होगा। केकर में बुलेटवा तेजी से भागता है एकदम आगे में है तगड़ा होते हुए, और क्या होगा, इसी हिसाब से आपको पता चल रहा है कि बुलेट का जो है गतिज ऊर्जा अधिक जो है होता है बंदूक के तुलना में। यही चीज बोला गया, समझिए, किसी बंदूक से बुलेट दागे जाने पर बुलेट की गतिज ऊर्जा बताना है क्या होगा, तो बंदूक की तुलना में अधिक होगा।
बंदूक का तुलना में जो गोली है बुलेट का, उसका गतिज ऊर्जा अधिक होगा। स्वाभाविक है, काहे होगा अधिक आपको भी पता है, काहे कि आप जानते हैं कि गोली हमेशा तेजी जाता है, गोली आपका हमेशा। और इस फॉर्मूला को ध्यान दे दीजिए आप लोग, हम लोग जानते हैं बंदूक का संवेग जो होता है हमेशा, इस कंसेप्ट को आप ध्यान दीजिए कि बंदूक का संवेग, इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी आता है, न्यूमेरिकल भी आता है, न्यूमेरिकल भी आप लोग का करवाएंगे, ठीक है। बंदूक का जो संवेग होता है कैपिटल एम भी हमेशा आपका माइनस एम भी होता है, इस चीज को आप ध्यान दीजिए। आप कहिएगा कि सर ये माइनस का है, आप कह दिए माइनस का ही होता है भाई, भाई मेरे माइनस आपको करना है, अभी हम न्यूमेरिकल में दिखाएंगे काहे होता है। काहे कि बंदूकवा जो आप चला रहे हैं ना, आप बंदूक का गोली को जो है देखिएगा, ये बुलेट के लिए है, ये बुलेट के लिए है, मतलब गोली के लिए है, और ये बंदूक के लिए। आप जब बंदूक को चलाते तो गोली आपका आगे जाता है और बंदूक आपका पीछे की तरफ झटका आता है। ये जो दोनों का बीच में जो क्या बना, अपोजिट डायरेक्शन, आगे जा रहा है और झटका पीछे की तरफ लग रहा है। और आपको हमेशा पता है कि अगर आपका अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो क्या होगा, उसी के लिए हम लोग ये माइनस साइन आया है। क्वेश्चन में आपको ऑटोमेटिक जानना है, अगर आपके क्वेश्चन में नहीं भी दिया है तो क्लियर। तो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर है, बंदूक की तुलना में अधिक होगा। क्लियर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीन केजी की एक पिस्तौल से, इसको समझिए जल्दी से क्या बोला गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, छठा नंबर का। हम आपको जो अभी बताए हैं सेम कंसेप्ट पे क्वेश्चन बनेगा। ये आपका न्यूमेरिकल है और ये तहलका मचाने वाला न्यूमेरिकल है, तो बहुत भाई सिंपल, इतना न्यूमेरिकल इतना क्वेश्चन अभी से लेके आप खाली प्रैक्टिस करते जाइए। एएलपी में पूरा आपको दावा ठोक देंगे। Science में 20 नंबर में से आप 18 प्लस नंबर लाइएगा, Science का पूरा दावा, ठीक है। इसका देखिए, तीन केजी की एक पिस्तौल है, 180 मीटर प्रति सेकंड वेग से एक 40 ग्राम की गोली, गोली जो है क्षैतिज रूप से चलाई गई है, तो पिस्तौल का प्रतिघाती वेग आपको बताना है। हम लोग आपको पहले ही बता दिए थे पिस्तौल का प्रतिघाती वेग मतलब हम लोग ले लेते हैं सबसे पहले जो संवेग लेते हैं, ध्यान दीजिए समझिए, इसमें संवेग हम लोग आपको पता है दोनों का संवेग बराबर रहता है, संवेग आपका बराबर रहता है, लेकिन आपको पता अपोजिट डायरेक्शन में होता है, मतलब इसीलिए माइनस लगेगा। और संवेग हम लोग पहला लेते हैं बुलेट का, पिस्तौल का, पिस्तौले लिख देते हैं अगर पिस्तौल दिया है तो, तो पिस्तौल का देखिए, पिस्तौल का संवेग हम लोग यहाँ पे लिख दिए, इक्वल टू क्या, माइनस हो जाएगा आपका गोली का संवेग। देखिए गोली का, बुलेट बड़ा होता है, संवेग बराबर द्रव्यमान गुने वेग होता है, तो इसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, m गुने v equal to minus m गुने v। देखिए M गुने V equal to minus M गुने V होता है। माइनस तो पता है, चल गया ना आपको, काहे लगा माइनस अब आपका। अब देखिए यहाँ क्या हुआ है, m गुने v, m आपका कितना दिया है, तीन केजी दिया है, और एक साइड आपका 40 ग्राम। पहला आपको ध्यान देने वाला पॉइंट, हम जो जो आपको एक एक पॉइंट बोल रहे हैं एक एक पॉइंट को देखिएगा। इसीलिए जो होता है कि हम तो 80 करके आए थे लेकिन नंबर आ गया मेरा 40, यही कारण है। ई आपको ग्राम में दिया हुआ है, ई आपको केजी में दिया है, तो हम लोग कोनो को ग्राम में पकड़ लेते हैं। तीन केजी को अगर आप भैया ग्राम में करिएगा तो तीन हजार हो जाएगा ना, तीन हजार ग्राम, इसको ध्यान दीजिए तीन हजार ग्राम। तो यहाँ पे क्या हो गया, बंदूक के लिए आपका तीन हजार गुने, हमको v निकालना है, बंदूक का v निकालना है, माइनस m देखिए अब कितना है, m आपका गोलिया का कितना दिया है, चालीस ग्राम दिया है, चालीस गुने v आपका कितना दिया है, गोली का दे दिया है आपका 180 मीटर प्रति सेकंड का वेग से गोली को एकदम दागा गया है, 180, 180। अब आइए इसको काटिए, देखिए तो कितना है, एक दो, दो जीरो से दो को काट दिए, छतरी की अठारह, छह पचे तीस, छह पचे तीस, तो कितना आ गया आपके पास देखिए, छतरी अठारह, चार तिया बारह, बारह बाई, तो v बराबर कितना आया, माइनस बारह और बटे में कितना आ जाएगा देखिए, माइनस बारह और बटे में आ गया पांच। सॉल्व करके बताइए तो देखिए कितना गोरा का आंसर आया है जल्दी से। ऑप्शन ए होगा। बहुत बढ़िया मेरे भाई, कौन है? अरे नेक्स्ट क्वेश्चन लाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन लाएंगे। हमारा एम है धीरे धीरे आप समझिए ना, कंसेप्ट को समझिए, ये नहीं कि रटल रटाल आया बैठा के चल दिए। एक एक जीरो से जो हमारा एम यही है कि जिसको नहीं भी कुछ आता है वो भैया जान जाए, इसीलिए हम जो एकदम प्यार से चलेंगे। तो देखिए यहाँ पे कितना आ गया, कितना आएगा, ध्यान दीजिए भाई मेरे, जो ए बोला था गलत है, माइनस टू पॉइंट फोर ना होगा मेरे भाई, माइनस टू पॉइंट फोर मीटर प्रति second, option number C, option number C होगा, माइनस टू पॉइंट फोर मीटर प्रति सेकंड होगा। क्लियर? कंजूसी मत कीजिए, अच्छा क्वेश्चन करवा रहे हैं, लाइक का बटन को दबाते जाइए। देखिए गति का दूसरा समीकरण डैश से संबंधित है। गति का आपको दूसरा समीकरण जो है बताना है किससे संबंधित है। तो हम लोग नॉर्मली जानते हैं गति का दूसरा समीकरण, एक तो आप क्या जानते हैं भैया, S equal to U T plus half A T square, ठीक है, ये आपका दूसरा के अंतर्गत आता है। लेकिन इसके साथ साथ आपको क्या जानना है इसको समझिए आप लोग। एक होता है ना एफ डैश बराबर dp by D T, dp by D T. तो ये जो आपका आरोपित बल है, संवेग में परिवर्तन के दर जो है आपका क्या हो रहा है, आरोपित बल उत्पन्न हो रहा है, जिसको क्या कहा जाता है, तो जिसको भैया कहा जाता है यहाँ पे गति का दूसरा नियम किससे संबंधित है, तो P आपका क्या है, P आपका संवेग है। P आपका किससे संबंधित है, तो संवेग से संबंधित है।
संवेग से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर आएगा, मोमेंटम से। और हम लोग संवेग को जानते हैं, स्मॉल पी से डिनोट करते हैं, संवेग बराबर द्रव्यमान गुने वेग। काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अब आपका एएलपी का जो सिलेबस है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री, हम आपको एएलपी का Science का कहां कहां से कौन कौन सा पार्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है उसको जो है कल हम आपको बताएंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री और आपका बायोलॉजी जो है कल हम आपको वही बताएंगे। सबसे अधिक अगर पोर्शन पूछा जाता है तो फिजिक्स का न्यूमेरिकल जो है एएलपी के लिए आपको सिलेक्शन वही दिलाएगा, 20 क्वेश्चन में से आपका। और अगर आप इसका कर लीजिएगा बेसिक इंजीनियरिंग का बहुत सारा आपका चैप्टर भी फिजिक्स में ही कंप्लीट होता है। बेसिक इंजीनियरिंग जो CBT-2 दीजिएगा उसमें आपका बहुत सारा फिजिक्स का चैप्टर वैसे कंप्लीट हो जाएगा आपका। और इसमें से अगर जो 20 क्वेश्चन में से जो आपका आता है, 20 में से कम से कम 50% तो फिजिक्स है, उसमें 8 से 10 क्वेश्चन खाली फिजिक्स का भरल रहेगा। आप एएलपी में अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो फिजिक्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए। क्लियर? एक एक फॉर्मूला को समझिए। इसको देखिए, गति का तीसरा नियम डैश और वेग के बीच जो है संबंध को बतलाता है। किसके किसके बीच? एक तो आपका बता दिया है वेग, और तीसरा हम लोग क्या जानते हैं, v square minus U square equal to two A S होता है। अब कहिएगा सर हमको कैसे पता, आप लोग सब कोई जानते हैं ना, सब कोई तो रट लिया है। अच्छा क्या होगा, तो एक हो जाएगा स्थिति और एक होगा वेग। आज के बाद से कहियो नहीं भुलाइएगा इसको, कभी भी नहीं भुलाइएगा, दिमाग में रखिए। बस आपको क्या मानना है, तो बस आपको यही यहाँ पे मानना है कि आपको ए मान लेना है जीरो और यू मान लेना है जीरो। अरे जीरो मान लेना है, गणित नहीं लगा देना है। जहां जहां ए है यहाँ पे इसको आपको जीरो मान लेना है और इसको आपको मान लेना है जीरो। और इक्वेशन में तो जो बच गया उसी का बीच संबंध आपको दर्शाता है। क्लियर हुआ? दिखाइए हम आपको क्या क्या बच गया। ई तो आपका खत्म हो गया और ए भी खत्म हो गया, बचा आपका वी, मतलब आपका वेग बच गया। देखिए समझिए, पहला आपका वेग बच गया और दूसरा आपका क्या बच गया, ये आपका स्थिति बच गया, स्थिति बच गया। और कुछ बचा है? ए तो आपका खत्म हो गया क्योंकि हम जीरो आपको मान लेना, हर में यही मानना है, पहला इक्वेशन, दूसरा इक्वेशन, तीसरा इक्वेशन, तीनों इक्वेशन में आपको ए मान लेना है जीरो, माने कुछ नहीं, समाप्त, और यू मान लेना है जीरो, माने मानना ही नहीं है कि आपको इक्वेशन में है भी। और बस उस सीरीज को आप याद करके रखिए, आपका काम बन जाएगा। V square minus U square, E मान लीजिए हमारा ई भी खत्म हो गया और ए भी खत्म है, बचा का वेग बचा और स्थिति बचा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, गति का तीसरा नियम आपका किसका, तो वेग तो आपके सामने दे चुका है, वेग दे दिया और बचा क्या, स्थिति आएगा, स्थिति और वेग।
स्थिति और वेग के बीच संबंध आपका बतला रहा है। कौन सा नियम? तो तीसरा नियम कहां दिया है? ऑप्शन नंबर ए, पोजीशन और आपका वेलोसिटी के बीच में। इंग्लिश वाले गौर कर लीजिए, मेरे साउथ वाले भाई लोग, इंग्लिश वाले देख लीजिए, इधर है आपका क्वेश्चन, पोजीशन और किसके बीच में और आपका वेलोसिटी का बीच में। कहिएगा कि सर ये तो आप तीसरा का खाली बताएं, हमको जो है दूसरा का भी बतला के दिखाइए। ये आप कैसे कह दिए कि तीसरा में खाली ए और जीरो लगा दिए, यू जीरो लगा दिए, दूसरा का मान लेंगे। अरे भाई दूसरा में भी मानिएगा आपको कि ए आपको जीरो ही बैठाना है और यू आपको जीरो ही बैठाना है, और दोनों के बाद जो आपका बचेगा वही आपका आंसर रहेगा। आइए आपको दिखाते हैं, दूसरा का भी नहीं विश्वास हो रहा है तो दूसरा हम लोग क्या जानते हैं, दूसरा हम लोग यही जानते हैं S equal to U T plus half A T square. इसीलिए ना आप कह रहे हैं अब एक बार में कंसेप्ट को दिमाग में छापिए और कंटिन्यू जितना भी क्लास करवाएंगे कंसेप्ट को आप समझिए, ये नहीं कि एक के बारे में हम कर लिए खाली अधिक क्वेश्चन को रट लिए। अब देखिए, अब आज के वास्ते कहिए थोड़े भुलाइएगा। देखिए यहाँ पे भी जो हम आपको बात बोले थे वही मानिए आप, यू आपको मान लेना है जीरो और ए मान लेना है यहाँ पे जीरो, बस आपको यही मानना है, हम बदले नहीं है। यू भी आपको दूसरा है, ये दूसरा समीकरण है, यू मानना है जीरो और ए मानना है जीरो। आइए जैसे जैसे हम बोले थे आपको उसी हिसाब से इसको मान लिए भैया, हम मान लिए जीरो, ठीक है, ई मान लिए हम जीरो और ए मान लिए हम यहाँ पे जीरो मान लिए, मतलब हमारा यू भी खत्म हो गया, ए भी खत्म हो गया। अब इस इक्वेशन में क्या बचा है, एक आपका एस बचा है, एस मतलब स्थिति बचा है, स्थिति बचा है, और दूसरा आपका क्या बचा है, समय बचा है। देखिए टी बचा है कि आपका क्या बचा, समय बचा है आपका। देखिए क्लियर, तो इस कंसेप्ट से आपको क्या बच गया, दूसरा इक्वेशन जो समीकरण किसका किसका बीच संबंध को दर्शाता है, तो स्थिति का संबंध को दर्शाता है और समय का दर्शाता है, स्थिति और समय। ये तो हो गया आपका कौन सा, ये हो गया आपका दूसरा। कहिएगा अच्छा ये तो आप दूसरा बताएं, तीसरा बताइए, तीसरा पहला बताइए, तीसरा बता दिए, दूसरा बता दिए, पहला बताइए तो आप तो पहला इक्वेशन लिख लीजिए v equal to U plus A T. जो आपको एक बार कंसेप्ट दिए दिमाग में आपको वही छापना है आपको। देखिए यहाँ पे भी आपको वही चीज मान लीजिए, हम बदलेंगे नहीं, भले आप बदल जाइएगा। देखिए u equal to zero जैसे बोले थे और a equal to zero, ठीक है, जो बोले थे सब में यही लिए हैं। तीसरा में भी you zero A zero, दूसरा में भी you zero A zero, अब पहला में भी you zero A zero. अब देख लीजिए इसको हम लोग मान लिए भैया जीरो और इसको मान लिए हम लोग जीरो, मतलब ई वाला खेला खत्म, इसका खेला खत्म। अब इसमें का का बचा, एक आपका वेग बच गया है, देखिए वेग आपका बच गया है, दूसरा आपका क्या बचा है, दूसरा आपका टी बचा है और कुछ थोड़े बचा है, समय बचा है। तो गति का पहला समीकरण जो है किसका किसका बीच संबंध बताया है, तो वेग का बताया और समय का बताया, ये पहला इक्वेशन। गति का पहला भी देख लीजिए आपके सामने क्या है, वेग और समय। क्लियर।
कंसेप्ट क्लियर हुआ ना? अभी क्वेश्चनवा आएगा, हर एक का शिफ्ट में एएलपी में आएगा, इसको दिमाग में छापना है, हर एक का शिफ्ट में देखने को मिलेगा, ये नहीं कि रट के भुला जाइएगा, अब नहीं रटिएगा आप लोग। खैर कोई बात नहीं, हम आपका हर एक जैसे जैसे है आपको ये कंसेप्ट देते रहेंगे, अपडेट आपको करते भी रहेंगे, अपडेट भी आपको करते रहेंगे, क्वेश्चन आपको इतना बार प्रैक्टिस करवाते रहेंगे कि दिमाग में छप जाएगा। ये कर लिए हैं हम लोग, ये तो कर लिए हैं आठ। अगला देखिए, वह भौतिक राशि जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती है, समझिए आप जल्दी से, वह भौतिक राशि जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। देखिए आप पढ़े हैं हम लोग, ऋणात्मक नहीं हो सकता है, ठीक है। दूरी सुने हैं, दूरी, दूरी आपका क्या हो गया, सबसे लंबा रास्ता को ही भैया दूरी कहा जाता है। मान लीजिए यहाँ से आपको कह दिया जाए कि हम जैसे पटना से अभी हैं, पटना से हमको घर जाना है, तो हम एगो दूरी डिस्टेंस ट्रेवल जैसे एक लंबा अगर रास्ता तय करके गए हैं वो दूरी होगा, और हम कहा कि ये शॉर्टे कट मार दिए सीधा एकदम गंगा के बीचे बीचे नाव से चल गए, वो हो जाएगा आपका विस्थापन। मान लीजिए कि आपका ए हो एगो आदमी और एगो है आपका बी, ई छोड़िए, इससे ज्यादा आप ई समझिएगा, इससे ज्यादा हम जानते हैं आप क्या समझिएगा। आप मान लीजिए कि यहाँ पे है आप है और अब आपको जाना है कोचिंग, पटना में कोचिंग कर लिए हैं, एकदम तेजी है, पढ़ाई में कमे ध्यान है, गर्लफ्रेंड में ज़्यादा ध्यान है, तो आपका मैडम आपका वेट कर रही है यहाँ पे, ठीक है। और ऐसे भी पटना का वहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा जाम रहता है। तो एक है आपको क्या किए कि यहाँ से आपको मिलने जाना है, तो एगो क्या किया कि यहाँ से एक जन जो है बिंदास वाला आदमी, अब गर्लफ्रेंड का तीन चार साल हो चुका है, बोर हो चुका है, तो वो क्या करेगा, जाएगा मिलने, धीरे धीरे जाएगा, कोनो दिक्कत नहीं है। तो ये यहाँ पहले जो है टिंकू टी स्टॉल है ना, चाय वाला टिंकू टी स्टॉल है, तो ये आपका टिंकू टी स्टॉल में पहले आराम से निकला और यहाँ पे जो है गया, टिंकू टी स्टॉल पे पास गया, चाय वाय पिया, ओकर बाद गया। एकर हो गया था, जानते हैं क्या इसका हो गया था आपका चार पाँच साल से पटना में है, तैयारी कर रहा है और अपना है माल के चक्कर में ज्यादा जो है पड़ल है वो गर्लफ्रेंड के चक्कर में, समझे। तो ये गया तो इसको उतना फर्क नहीं है। एक जो है नया वाला, अभी ताजा ताजा प्यार हुआ है, उसको कहा बेचैनी है एकदम, हम जाएंगे सीधा एग्जाम। और ये क्या किया अपना एकदम शॉर्टकट, एकदम शॉर्टकट सीधा सबसे एकदम गली गोचर के माहे जल्दी हम पहुंच जाए। तो इसी को कहा जाता है भैया विस्थापन। विस्थापन जो है आपका शॉर्टकट रास्ता से खोज खोज के पहुंच गए आप, तो उसको कहा जाता है विस्थापन। और ये हमारे भैया जो है चार साल से है लड़की के चक्कर में पड़ल है पटना में, कि तैयारी कर रहे हैं, अब बोर हो चुके हैं, तो ये क्या किए कि यहाँ से वहां गए, जो लड़की के चक्कर में पड़े हम उसको बोल रहे हैं, और जो भैया मेहनत कर रहे हैं आप लोग जरूर सफल होइएगा, भले आपको जितना भी समय लगे। तो ये क्या किया है कि यहाँ से वहां गया, ये एकदम जो लंबा वाला रास्ता गया है उसी को कहा जाता है दूरी। दूरी विस्थापन का आप अंतर समझ लिए होंगे, दूरी विस्थापन का आप अंतर समझ लिए होंगे। अब आइए क्वेश्चन पे, अब आइए।
डैश वह भौतिक राशि है जो कभी ऋणात्मक, जो कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। तो क्या ऋणात्मक? दूरी आपका कभी भी, जो दूरी है आपका कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। दूरी आपका कभी भी, डिस्टेंस आपका कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। ऑप्शन नंबर क्या आएगा सही उत्तर? ऑप्शन नंबर आपका ए जो है सही उत्तर आएगा। ऑप्शन नंबर आपका ए जो है सही उत्तर आएगा, ठीक है। दूरी अब आपसे पूछा जाए ये कौन सा राशि है? दूरी आपका अदिश राशि है, दूरी आपका अदिश राशि है। अदिश मतलब स्केलर क्वांटिटी। इसमें क्या होता है? इसका आपका मैग्नीट्यूड होता है, लेकिन आपका इसमें दिशा नहीं होता है। इसमें आपका मैग्नीट्यूड होता है, इसमें आपका दिशा नहीं होता है। स्केलर क्वांटिटी। अब नहीं समझे, अरे भैया दूरी है आपका दिशा तय थोड़े है, कहे नहीं कि दूरी आप क्या किए आराम से मिलने जा रहे हैं, कोनो दिशा नहीं है। और छोटका वाला शॉर्टेस्ट पाथ आपका डिस्प्लेसमेंट विस्थापन जो है वो एकदम एक दिशा से जाएगा। हमको हाईए डायरेक्शन में जाना है तो जल्दी पहुंच जाएंगे, जल्दी पहुंच जाएंगे। विस्थापन होता है वही। विस्थापन क्या होता है आपका? तो विस्थापन आपका होता है सदिश राशि, वेक्टर क्वांटिटी। काहे? काहे कि उसका दिशा जो है एक निश्चित रहता है। और आपका इसमें आपका दूरी का अदिश राशि है, केवल परिणाम होता है, दिशा इसमें नहीं होता है। क्लियर? तो ये तो आज के बाद नहीं भूलिएगा आप लोग। अब आइए आपका बल पे आ जाइए। बल आपका क्या है भैया? तो बल हो गया, त्वरण हो गया और आपका वेग हो गया। तीनों आपका क्या है? तो तीनों आपका सदिश राशि है। अदिशों और सदिशों आता है। तीनों आपका कौन सा राशि है? सदिश राशि है, वेक्टर है, वेक्टर है। बल, त्वरण और वेग आपका क्या है? वेक्टर है। समझ में आ गया ना? चलिए अगला क्वेश्चन पे आइए जल्दी से। इसको देखिए, समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को कहा जाता है। समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को भैया आपका क्या कहा जाता है, जल्दी से बताइए। बहुत ही सिंपल है। देखिए हमारे पास ये आ जाइए ग्राफ, इसका किसका भी समय के साथ किसी वस्तु का वेग, एगो वेग है एगो समय है, खाली क्वेश्चन घुमा घुमा दिया है बस और कुछ नहीं है। बहुत कोई का दे दिया है, अरे कुछ नहीं दिया है मेरे भाई, क्वेश्चन में आंसर दे दिया है। समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को क्या कहा जाता है? जो दे दिया है उसी को लिख दीजिए बस। वेग दिया है ना तो वेग कहा जाता है, वेग और समय ग्राफ, वेग और समय ग्राफ कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर है। अब बताइए कुछ बचा है? कंसेप्ट को छाप लिए दिमाग में कुछ, उसके बाद बचा क्या कहा जाता है? वेग और समय ग्राफ। क्वेश्चन में ही दे दिया है आपका वेग और समय ग्राफ। और इसका जो बनता है हमेशा आपका, इसको ध्यान दीजिए, वेग और समय ग्राफ की जो वेग होगा, वेग और समय, ये ग्राफ कैसा बनता है? तो हमेशा आपका स्ट्रेट बनता है, बीच से डंटा, एकदम आपका हमेशा क्या स्ट्रेट बनता है। कमेंट जरा सा देखते हैं।
हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल सही है, हाँ एकदम एकदम सही है आर। अच्छा, बहुत लोग खुश हैं कि सर इंग्लिश में भी लाएं, देख लीजिए इंग्लिश में भी क्वेश्चन है और पीडीएफ जो आपका बिल्कुल फ्री में उपलब्ध है टेलीग्राम पे आपका, तो पीडीएफ आप लोग ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए, जो आपका कोर्स जो चलेगा वहां पे इंग्लिश में भी आपका नोट्स अवेलेबल है, हिंदी में भी आपका करवा दिए हैं। तो देखिए जल्दी से, समय के साथ विस्थापन में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। देखिए इसको अब समझिए, एक क्वेश्चन के अंदर तीन क्वेश्चन है। इसमें आपका बोला है कि समय के साथ विस्थापन में परिवर्तन की दर को, विस्थापन में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? तो आपको ध्यान देना है क्या कहा जाता है भैया, ds और बटे में dt क्या कहा जाता है? तो इसी को तो वेग कहा जाता है। क्या है आपका? वेग है। क्या हो जाएगा? वेग हो जाएगा। समय के साथ विस्थापन में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? तो वेग कहा जाता है। कहां दिया answer? Option number C, option number C आपका जो है सही उत्तर है। ऑप्शन नंबर सी वेग या फिर वेलोसिटी कहा जाता है। ई तो आ गया समय के साथ विस्थापन। अगर आपका कह दे भैया समय के साथ विस्थापन के जगह अगर आपका वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है, तो dv by D T क्या कहा जाता है? तो इसी को तो कहा जाता है त्वरण। क्या कहा जाता है? इसी को त्वरण कहा जाता है। किसी का शिफ्ट में ई मिलेगा पहला वाला कि आपका विस्थापन का समय के साथ विस्थापन का दर को क्या कहा जाता है, वेग कहा जाता है। दूसरा शिफ्ट में कोई भाई का मेरा क्वेश्चन मिल जाएगा कि आप कहिएगा कि सर आप तो ई करवाए थे, ई नहीं करवाए थे, क्वेश्चन तो फंसवे नहीं किया, क्वेश्चन फंसा। डीवी बाई डी टी को क्या कहा जाता है? त्वरण कहा जाता है। कंसेप्ट को अपना अंदर डेवलप कीजिए। अब आंसर तो सब जानता है, लेकिन इसका आंसर रट लिया है और कैसे हुआ नहीं पता, तो आंसर नहीं, अब कंसेप्ट को अब आपको डेवलप करना है। हमें पता है, हम बहुत Science करवाए हैं। पिछला बार ग्रुप डी में लाखों स्टूडेंट जो है एग्जाम के समय क्लास किए थे, लाखों स्टूडेंट किए थे, लेकिन अब आपको कंसेप्ट डेवलप करना है, ठीक है। त्वरण होगा आपका। नेक्स्ट देखिए जल्दी से, यदि कोई वस्तु जो है क्या दिया है, यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल से असमान दूरी तय करता है, असमान दूरी तय करता है तो इसमें क्या कहा जाता है बताइए। यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में, समान समय अंतराल में भैया अगर कहता है तो आपको बताना है क्या आएगा जल्दी से। इसका ग्राफ देखिए सबसे पहले, इसका देखिए, यदि कोई वस्तु जो है समान समय अंतराल, समान समय अंतराल में असमान दूरी, दूरी आपका समान नहीं है, दूरी आपका अलग है, असमान दूरी है।
तो इसे क्या कहा जाता है? तो सबसे पहले तो आप जान जाइए, सभी कोई को पता है कि speed equal to distance by time होता है। ये तो पहला चीज आप जानते हैं, speed equal to distance by time, चाल बराबर दूरी बाई समय। तो अगर आपका दूरी का बोल दिया गया है तो चाल तो आएगा, लेकिन चाल आपका असमान चाल आएगा कि आपका समान चाल आएगा, तो आपको अब पकड़ना है। इसमें जब आपका असमान दूरी ही एक बोल दिया गया है, कुछ नहीं सोचिए, असमान दूरी बोल दिया गया है, यह जब आपका असमान है तो चाल आपका क्या समान हो जाएगा? कहियो नहीं पॉसिबल है, चाल भी आपका असमान रहेगा। असमान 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 कहाँ दिया है? असमान गति, option number A, option number A आपका सही उत्तर आएगा। असमान गति, गति बराबर दूरी बाई समय होता है। यही अगर आपका देखिए स्पीड क्या है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दूरी के साथ, अगर यही अगर आपका क्या हो गया असमान है तो आपका क्या हो जाएगा, गति भी असमान होगा, तो आपका असमान गति। और इसका आपका ग्राफ कैसा बनेगा, तो इसमें आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे हो गया आपका दूरी और यहाँ पे हो गया आपका समय, ठीक। और ये जो ग्राफ सीधा नहीं बनेगा, ये नहीं कि सीधा पार दिए, ये आपका धीरे धीरे ऐसे होगा। काहे? काहे कि इसमें असमान दूरी है, दूरी आपका समान नहीं है, इक्वल नहीं है, अनइक्वल दूरी है, आपका दूरी असमान है, इसलिए आपका ऐसे करके थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठ जाएगा। इस ग्राफ यहां तक आपको, और इसमें आपका दे देते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन इंग्लिश में आपका आएगा, ए नंबर ऑप्शन है। यहां तक तो भैया पूरा क्लियर है। अब देखिए, अब आपके ऊपर जिम्मेवारी है, हम लोग क्लासेस करेंगे, प्रैक्टिस भी डेली बेसिस पे लाएंगे, सब कुछ आपका होगा। और जो क्वेश्चन को करवा रहे हैं, पढ़े आप सब है, वो आपको को पता है कि पढ़ लिए आप सब, इस कंसेप्ट को आप सब कुछ पढ़ लिए हैं, कंसेप्ट को बस डेवलप करना है अपने अंदर। टेलीग्राम से पीडीएफ को ले लीजिएगा, पीडीएफ को निकाल के रखिएगा, कॉपी कलम लेके बैठिएगा और अभी से पूरा लगातार लड़ते रहना है। हम लोग फरवरी में भी ट्विटर कैंपेन करना है, वैकेंसी का आने का, वैकेंसी आपका आएगा लेके आएंगे हम लोग। पहला बात तो ये रहा, वैकेंसी आ जाने के बाद बिल्कुल भी आपको भी समय नहीं रहेगा और हमें भी समय नहीं रहेगा। देखिए हम तो क्या करेंगे कि आपको लगातार पढ़ा दिए, तेजी में टान दिए दिन दिन भर में, उससे क्या सफल हो पाइएगा? नहीं हो पाइएगा। तो अभी से आपको कंटिन्यू धीरे धीरे आपको पढ़ते जाना है और आपका क्वेश्चन वीडियो साइंस का एक एक चैनल पे आपको वीडियो देते जाएंगे, कहाँ से क्वेश्चन पूछता है, कौन कौन से टॉपिक पूछता है, हर एक चीज को आप अपडेट करते रहिएगा, अपना तैयारी को बेहतर बनाते रहिएगा। डेली हमारे साथ यूट्यूब पे फ्री क्लासेस है, यूट्यूब क्लासेस को अगर आपका बहुत अच्छा तैयारी है बिल्कुल भी आप आइए। और आपका अगला क्लासेस कल भी आपका एक वीडियो देंगे हम साइंस के बारे में, और इस वीडियो पे अगर आप लोग अच्छा बेहतर रिस्पॉन्स दिखाइएगा तो कंटिन्यू भी हम लोग क्लासेस करेंगे, क्लासेस हम लोग कंटिन्यू भी करेंगे सोमवार या मंगलवार से। मंगलवार से आपका फिर से जो है और भी टॉपिक वाइज हम लोग जो है लेते आएंगे, ठीक है, लेकिन हम पूरा करवाएंगे आपका। इसके बाद देखिए जिन लोगों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था, अगर आप एएलपी का सफलता बैच ले लिए हैं, ध्यान दीजिए, अगर आप सफलता बैच ले लिए Science का बैच नहीं लीजिएगा, क्योंकि इसमें भी हम ही आपका Science का पढ़वा रहे हैं। देख लीजिए, जनरल Science एनसीईआरटी बेस्ड, ये आपका हम ही कराएंगे क्लास। इसमें ले लिए हैं Science का स्पेशल बैच आपको नहीं लेना है, ये आपका कम ही में आपको ऑल सब्जेक्ट मिल जाएगा। और अगर आपका मन है, आपका सब सब्जेक्ट तेज है, और अगर आपका मन है हमको खाली Science का लेना है, तो Science का आप लोग बैच को लीजिएगा। ये अभी आपका इनरोलमेंट हो रहा है, ठीक है, और इतना बेस्ट कंटेंट तैयार कर रहे हैं, इसीलिए हम जो एक एक टॉपिक वाइज आपका ये क्लास चलेगा, एक एक टॉपिक वाइज, एक एक चैप्टर वाइज, एक एक कंसेप्ट वाइज, क्योंकि हम पहले ही आपको बता दिए, हम ही नहीं कि एक के दिन में आपका सब खत्म करा देंगे, हम इस बैच को कराने में आपका समय लेंगे। चार मंथ हमें जो है ऑटोमेटिक, अब कहिएगा एग्जाम आ गया तो एग्जाम आ जाएगा तो फिर हम आपका कंप्लीट करवाएंगे। और जब आप हमारे ऊपर भरोसा दिखा रहे हैं तो हम भी इसके लिए आपके ऊपर पूरा भरोसा दिखाएंगे। हम आपका पूरा, आपको पूरा इसी के ऊपर समर्पित है भैया। आपका अगर सिलेक्ट होगा तो आप ही हमारे जो है पूरा चारों तरफ कर दिएगा। मनीष सर से Science पढ़े थे, हमारा बहुत सिलेक्शन हुआ है। और ग्रुप डी में हम आपको मीटअप में दिखाएंगे कितना स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ, कितना स्टूडेंट का आप खुद चैनल पे देखते हैं कि Science पढ़ने से कितना स्टूडेंट को फायदा मिला और एनालिसिस से मिला है। तो हम लोग आपका जीरो से लेके अंत तक आपका साथ देते हैं, एनालिसिस सेंटर तक आपका साथ देते हैं। इसको आप लोग ले सकते हैं 249 में। तैयारी अगर आपका लगता है कि लेना है तो लीजिएगा, नहीं तो आप हमारे साथ यूट्यूब में फ्री क्लासेस पढ़िएगा। पहले ही आपको बता चुके थे कि आपको MG Umang Study app को आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। देखिए चलिए भैया, वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा, अपना प्यार दिखाइएगा, और वादा रहा आप लोग से सिलेक्शन आपको हमारे साथ जुड़े रहिए। एएलपी टेक्नीशियन में आपको पूरा एक सीट आपको दावा करवा देंगे। Vacancy भी हम लोग लेके आएंगे। एक ट्विटर टीचर्स का मीटिंग भी चल रहा है कि आपका ट्विटर कैंपेन के लिए, तो उसमें हम लोग ट्विटर कैंपेन के लिए हम लोग ट्विटर कैंपेन करेंगे और हम लोग Vacancy भी लेके आएंगे। और ये आपको 23 और 24 इलेक्शन के बाद मुश्किल हो जाएगा, आपको भी पता है। और गवर्नमेंट का आपको पॉलिसी भी आप जानते हैं कि Vacancy आपका आएगा, पाँच साल हो चुका है और एएलपी आपका सेफ्टी कैटेगरी के अंतर्गत आता है, तो Vacancy आपका हंड्रेड परसेंट आएगा। इस चीज को आपको दावा दिलाते हैं। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा। पहले बोल दिए, आप लोग का अगर कोई भी दोस्त है, भैया बताइए, इतना मेहनत लगता है, इतना एनर्जी लगता है, और ये नहीं है कि हम एकदम करोड़पति है एकदम, कि एकदम कुछ भी है सब कुछ ही ए टू जेड आप ही लोग का प्यार सपोर्ट से इतना तक आगे बढ़े हैं। और अगर चाहते हैं कि हम रेगुलर बेसिस पे आगे भी काम करते रहे तो अपना प्यार सपोर्ट दिखाइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और अच्छा रिस्पॉन्स रेगुलर आप लोग लाइएगा, तो हम आपको इतना अच्छा कंटेंट दे देंगे कि आपको कहीं भी और कहीं जाने का टेंशन नहीं रहेगा। क्योंकि हम न्यूमेरिकल भी कराए थे ग्रुप डी का समय में, पूरा तहलका मचा दिए थे पूरा यूट्यूब पे न्यूमेरिकल, पचास पचास हजार स्टूडेंट जो है न्यूमेरिकल का किए थे। और हमें एक एक एक्सपीरियंस है एएलपी का, जब हम एग्जाम निकाल सकते हैं तो आपको तो एग्जाम निकलवा ही सकते हैं। पिछला बार जो है सोचिए कितना स्टूडेंट एएलपी का समय का ही बात बता रहे हैं, उस समय हम लोग पटना में हम लोग थे, ऑफलाइन का जो हम लोग का था ना, बहुत सारे हमारा ही दोस्त था, हमारा ये था, खुद भैया पढ़ाते भी थे, और सोचे कि चलिए भैया हम भी करते हैं, और जो है पढ़ाते थे, बहुत लोग हमारा दोस्त भी जॉब कर रहा है एएलपी में, आपको हम मिलवाएंगे भी आपको सभी से। धन्यवाद सभी को, लव यू ऑल मेरे भाई लोग सभी को, धन्यवाद।